स्टूडेंट्स <clears throat> तो हमने लास्ट टाइम क्या पढ़ा था? हम पढ़ रहे हैं हमारे केमिस्ट्री का third chapter atoms and molecules ठीक है? <clears throat> सॉरी लास्ट टाइम हमने क्या पढ़ा था? थोड़ा हिस्टोरिकल एस्पेक्ट पढ़ा था इसका। हमने क्या देखा था? इंडियन और ग्रीक फिलोसफर्स थे ना, वो हमेशा वंडर करते थे दे वर ऑलवेज वंडरिंग कि अन, क्या unknown and unseen form of matter matter किसका बना हुआ हो सकता है, ठीक है? अच्छा सबसे पहला आइडिया ऑफ़ डिविजिबिलिटी जो जो मैटर्स का जो है वो डिवाइड हो सकता है इनटू स्मॉलेस्ट पॉसिबल पार्टिकल वो कहाँ, कब आया था? 500 बीसी में महर्षि कणाद ने बोला था कि अगर हम किसी मैटर को, जिसको उसने पदार्थ बोला था, उसको अगर हम तोड़ते जाएँगे ब्रेक डाउन करते जाएँगे तो हमें, हम ऐसे एक स्टेज पे पहुँचेंगे जब हम उसका सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल हमें मिलेगा, जिसको हम फर्दर ब्रेक डाउन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। इसने इस पार्टिकल को क्या नाम दिया? मैटर को इसने पदार्थ बोला और इस पार्टिकल को इसने परमाणु बोला, ठीक है। अच्छा बाद में इस परमाणु को डेमो डेमोक्रिटस और ल्यूसिपस ने क्या नाम दिया? इसने इसको एटम नाम दिया, मीनिंग इनडिविजिबल, ठीक है। अच्छा अब ये था इसका थोड़ा एक आइडिया। उसके बाद <clears throat> और एक Indian philosopher, this very important, ठीक है, पकाडू कत्यामा ने क्या बोला? इसने इस डॉक्ट्रिन को जो जिसमें इसने बोला था कि matter matter smallest particle atom का बना है, उसको थोड़ा एलोबरेट किया। इसने बोला ये जो एटम है या जो पार्टिकल्स है वो नॉर्मली आइसोलेटेड एग्जिस्ट नहीं कर सकते, मतलब वो एग्जिस्ट करते हैं कंबाइनेड फॉर्म में, जिसकी वजह से हमें डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ मैटर मिलता है। मतलब ये जो हमारा एटम है, ठीक है, ये क्या नहीं हो सकता है, ये फ्री स्टेट में एग्जिस्ट नहीं होता है, ठीक है। कत्यामा ने क्या बोला? इसने बोला कि हमारा जो एटम है, ठीक है, या जिसको परमाणु बोलते हैं, इसने बोला कि ये अकेले फ्री स्टेट में एग्जिस्ट नहीं कर सकता है, ठीक है। मतलब एटम्स क्या करते हैं, कंबाइन करते हैं, ठीक है, ताकि वो डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ मैटर को राइज करे। तो this was, तो इसने ये वाला कंसेप्ट दिया, ठीक है। अब हम हमें पढ़ना है law of laws of chemical combination, ठीक है। देखो लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन पढ़ने से पहले इसमें दो लॉज हमें पढ़ने हैं, ठीक है। लेकिन इसको पढ़ने से पहले हम थोड़ा सा, वैसे आप लोगों को आइडिया है फिर भी थोड़ा सा पढ़ेंगे, ठीक है। हमने अभी, हमने क्या बोला, हमने बोला मैटर क्या हो सकता है, स्मॉलेस्ट पार्टिकल का बना होता है एटम का, ठीक। और हमने बोला ये एटम फ्री स्टेट में नहीं होता है, दीज एटम्स जो है ना ये क्या होते हैं, कंबाइन होते हैं ताकि वो क्या बना सके, मॉलिक्यूल्स बना सके। These atoms combine to form molecules, ठीक है। अब देखो यहाँ से देखो, जैसे कि हमारा ऑक्सीजन है, ठीक है। ऑक्सीजन में क्या होता है, हमारे ऑक्सीजन किससे बना है, ये दो ऑक्सीजन एटम्स से बने हुए हैं। ये ऑक्सीजन मॉलिक्यूल जो है ये कितने ऑक्सीजन एटम्स से बने हुए हैं, दो ऑक्सीजन एटम्स से बने हुए हैं। हमें कैसे पता चला ये दो ऑक्सीजन एटम्स से बने हैं, क्योंकि इसका फार्मूला है O two means two oxygen atom combine होके हमारा एक ऑक्सीजन मॉलिक्यूल बनाता है, ठीक है। अब देखो कितने कंबाइन हो गए ऑक्सीजन बनाने के लिए, दो ऑक्सीजन एटम कंबाइन होके एक ऑक्सीजन मॉलिक्यूल बनाया। क्यों? क्योंकि एटम्स अकेले नहीं रहते हैं, ये हमेशा कंबाइनेड फॉर्म में रहते हैं, ठीक है। अब दूसरा एग्जांपल अगर मैं आप लोग को लोगों को लूँगा तो हम बात करेंगे कार्बन डाइऑक्साइड की। यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे एक ऑक्सी कार्बन मॉली एटम, ठीक है, वन कार्बन एटम आ गया, टू ऑक्सीजन एटम कंबाइन होकर इन्होंने एक मॉलिक्यूल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड बनाया, ठीक है। यहाँ पे भी इन्होंने क्यों बनाया, क्योंकि एटम्स हमने पहले ही पढ़ा ये इंडिपेंडेंट फ्री स्टेट में एग्जिस्ट नहीं करते हैं, इसलिए ये दूसरे एटम्स के साथ कंबाइन होकर मॉलिक्यूल बनाते हैं। तो यहाँ पे आपको पता चला मॉलिक्यूल क्या होता है, combination of two और मोर एटम्स, ठीक है। अच्छा, क्या होता है, अगर हम मॉलिक्यूल की बात करें तो मॉलिक्यूल को हम बोल सकते हैं, ठीक है, combination of two और मोर एटम्स, ठीक है। अब देखो एटीन सेंचुरी के एंड तक ये सारा कंसेप्ट समझ आ गया था। इसके बाद और एक कंसेप्ट आया था एलिमेंट्स और कंपाउंड्स, ठीक है। इसमें अब क्या है, हमने बोला एटम्स कंबाइन होके मॉलिक्यूल्स बनाते हैं, ठीक है। अब मॉलिक्यूल्स कंपाउंड्स और एलिमेंट्स में डिफ्रेंशिएट हो जाते हैं, ठीक है। अब देखो वाइल जैसे कि हम बात करेंगे, हमने बात किया ऑक्सीजन की, सॉरी हमने किसकी बात की, ऑक्सीजन की बात की, ठीक है। ऑक्सीजन बनाते वक्त क्या हो गया, O two, two atoms of oxygen combined to form oxygen molecule, ठीक है। अब देखो ये मॉलिक्यूल्स जो है ना, ठीक है, व्हेन दीज ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स, ठीक है, जब ये ऑक्सीजन, बहुत सारे ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स कंबाइन हो जाते हैं तो the it forms a substance known as element, ठीक है। ये क्या बनाते हैं, एलिमेंट बनाते हैं, ठीक है। तो क्या बनाते हैं, डिफरेंट एटम्स मॉलिक्यूल्स और मॉलिक्यूल्स क्या बनाते हैं, एलिमेंट्स या कंपाउंड। लेकिन एलिमेंट कब बोलेंगे, जब मॉलिक्यूल सेम एटम का बना होगा। जैसे इन केस ऑफ ऑक्सीजन, ये दोनों सेम ऑक्सीजन, ऑक्सीजन मॉलिक्यूल किसका बना है, सेम ऑक्सीजन एटम का बना है, मतलब सेम है, ठीक है। अच्छा, इस टाइप के को हम क्या बोलेंगे, एलिमेंट्स बोलेंगे। This type of combination of molecules is known as elements. Substance जो इस टाइप के मॉलिक्यूल्स सेम एटम्स से बने होंगे उन्हें एलिमेंट्स बोलेंगे। अब कंपाउंड की अगर बात करें, ठीक है, अगर हम कंपाउंड की बात करें तो हम एग्जांपल लेंगे कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड किसका बना है, कार्बन डाइऑक्साइड मॉलिक्यूल एक कार्बन दो ऑक्सीजन एटम्स के बने हैं, मतलब ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ एटम्स के बने हैं, ठीक है। तो ऐसे टाइप ऑफ एलिमेंट्स को हम, ऐसे टाइप ऑफ सॉरी सब्सटेंसेस को जो डिफरेंट टाइप ऑफ एटम्स के कॉम्बिनेशन से बना हुआ है, ठीक है, और बहुत सारे अगर उन टाइप्स के मॉलिक्यूल्स एक साथ आएँगे उन्हें हम कंपाउंड्स बोलते हैं, ठीक है। I hope आप लोगों को एलिमेंट, एटम, एलिमेंट और कंपाउंड का समझ आ गया होगा। कंपाउंड एलिमेंट जो है वो क्या बना होता है, सेम टाइप ऑफ मॉलिक्यूल्स के बने होते हैं और molecules same type of atoms के बने होते हैं। कंपाउंड्स में जो एटम्स है वो डिफरेंट होते हैं, ठीक है। अच्छा, अब देखो अब हमारे जो एटीन सेंचुरी तक जो साइंटिस्ट थे ना, उनको ये तो पता था कौन से कंसेप्ट एटम का, एलिमेंट का, कंपाउंड्स का, लेकिन उनको ये नहीं पता था कि ये बनते कैसे। उनके पास कोई प्रूफ या फिलोसफिकल थॉट नहीं था कि वो बनता कैसे, प्रूफ नहीं था। इसके लिए एक साइंटिस्ट आया था, ठीक है, एंटोनी एल लेवोसियर बोलते हैं इसको, ठीक है। एंटोनी एल लेवोसियर ने केमिकल साइंस का फाउंडेशन दिया था। क्यों? क्योंकि उसने यही एक्सपेरिमेंटली प्रूफ करके दिया था कि कैसे ये एटम्स कंबाइन हो जाते हैं, ठीक है, और क्या बोलते हैं इनके कॉम्बिनेशन को, ठीक है। अब देखो, अब इसने क्या बोला, इसने बोला जब एटम्स, पहले हम लास्ट पे नहीं जाएंगे, जनरल इसका आइडिया देंगे, ठीक है। इसने क्या बोला, इसने बोला सबसे पहला जो इसने बोला, इसने बोला जो एटम्स जब कंबाइन होते हैं टू फॉर्म एलिमेंट्स या कंपाउंड्स, ठीक है, एटम्स जब फॉर्म होते हैं क्या बनाने के, एलिमेंट्स या कंपाउंड्स, तो ये जनरली फॉर्म नहीं होते, दे अंडरगो प्रोसेस, ठीक है, जिसको हम केमिकल रिएक्शन बोलते हैं, ठीक है। इसने क्या बोला, इसने बोला किसी भी एटम को बनने के, कोई भी एटम जो एलिमेंट या कंपाउंड बनेगा वो तभी बनता है जब वो क्या हो जाता है, अंडर the process, एक प्रोसेस के अंडर जाता है जिसे केमिकल रिएक्शन बोलते हैं, ठीक है। इस he call it these combination of atoms into molecules and molecules into elements और कंपाउंड्स को इसने इसको केमिकल combination बोला और इस प्रोसेस को इसने केमिकल रिएक्शन बोला। क्या नाम दिया, केमिकल रिएक्शन। जैसे एंटोनियो ने क्या बोला, इसने बोला टू ऑक्सीजन जो कंबाइन हो जाते हैं, ठीक है, इसको बोलते हैं केमिकल combination. जब ये दो ऑक्सीजन एटम कंबाइन होकर ऑक्सीजन मॉलिक्यूल बनाएगा, इसको बोलेंगे केमिकल combination. और इस प्रोसेस को, ये किस प्रोसेस के थ्रू बन रहा है, ये oxygen molecule chemical reaction process के थ्रू बन रहा है, ठीक है। अब देखो केमिकल रिएक्शन होता क्या है, what is a chemical reaction, ठीक है। केमिकल रिएक्शन की बात की जाए तो हम बोलेंगे केमिकल रिएक्शन एक ऐसा टाइप ऑफ केमिकल combination है, it's a type of chemical combination, ठीक है, जिसमें कोई भी दो एटम्स या मॉलिक्यूल्स कंबाइन हो रहा हो, ठीक है, अच्छा, और एक नया प्रोडक्ट बना रहा हो, जिसमें क्या हो रहा हो, टू और मोर सब्सटेंसेस या एटम्स मॉलिक्यूल्स कंबाइन होकर एक एंटायरली डिफरेंट प्रोडक्ट बना रहा हो, ठीक है, तो उसको हम बोलेंगे क्या, केमिकल रिएक्शन। क्या बोलेंगे, केमिकल। और केमिकल रिएक्शन जैसे कि हम बात करेंगे, अगर हमने एक्सपेरिमेंट किया है, ठीक है, अगर हम सॉल्ट प्लस वाटर ऐड करेंगे, ठीक है, तो अगर हम इसको स्टायर करेंगे तो वहाँ से हमें क्या मिलेगा, सॉल्ट वाटर, ठीक है। तो क्या इसमें कोई नया प्रोडक्ट बन रहा है? नहीं, इसमें प्रोडक्ट हमें सेम मिल रहा है। जबकि उसी के जगह पे अगर हम एसिड और अगर हम एसिड और I hope आप लोगों को ये पता होगा, अगर हम एसिड और बेस को ऐड करेंगे तो वहाँ से हमें क्या मिलता है, सॉल्ट वाटर मिलता है। यहाँ पे जो सॉल्ट वाटर मिल रहा है इसमें हमारे, हमने दो अलग सब्सटेंसेस को ऐड करके एक नया सब्सटेंस प्रोड्यूस किया और इसी को बोलते हैं केमिकल रिएक्शन। केमिकल रिएक्शन क्या होगा, जब हम दो सब्सटेंसेस को कंबाइन करके एंटायरली डिफरेंट एक प्रोडक्ट बनाएँगे, that is chemical reaction, ठीक है। अच्छा, अब देखो केमिकल रिएक्शन हर जगह होता है। अगर मैं आप लोगों को केमिकल रिएक्शन की बात करूँ, जैसे हमारे प्लांट्स फूड बनाते हैं, किसकी मदद से बनाते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, ये क्या बोलते हैं इसको, प्लस वाटर को कंबाइन करके ये अपना फूड बनाते हैं। इसमें देखो इन्होंने क्या किया, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर की मदद से एक नया चीज़ बनाया, फूड स्टार्च, ठीक है, एक नया प्रोडक्ट बनाया। So this is known as chemical reaction, ठीक है, जिसमें एक नया प्रोडक्ट बन रहा हो, ठीक है। I hope आप लोगों को केमिकल रिएक्शन समझ आ गया होगा, ठीक है। अब देखो सबसे पहले एंटोनियो ने क्या बोला, लॉ ऑफ केमिकल combination दिया, ठीक है। इसका सबसे पहला लॉ को इसने बोला law of conservation of mass, ठीक है। क्या बोला, law of conservation of mass, ठीक है। अब देखो इसने क्या बोला law of conservation of mass में, ठीक है। Law of conservation of mass में इसने सिंपली बोला जब हम दो, दो सबस्टेंसेस को कंबाइन करके एक नया प्रोडक्ट बनाते हैं, टू सबस्टेंसेस को कंबाइन करके एक नया प्रोडक्ट बनाते हैं, ठीक है, which undergoes the process of chemical reaction की मदद से जब हम दो सबस्टेंसेस को कंबाइन करके एक नया प्रोडक्ट बनाते हैं तो जो सब, जो सबस्टेंसेस का जो मास होगा, जो under which है, which had undergone the process of chemical reaction, उसका जो मास होगा वो इक्वल होगा प्रोडक्ट के मास के साथ। अब मैं आपको कैसे ऐसे समझाता हूँ। अच्छा देखो, जैसे कि हमने पहले मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था, किसका, एसिड प्लस बेस का एग्जांपल दिया था। ये दोनों कंबाइन होके क्या बनाते हैं, मैंने आपको बोला ये दोनों कंबाइन होके बनाते हैं सॉल्ट वाटर, ठीक है, सॉल्ट वाटर। अब देखो इसमें जो दो चीज़ें जो कंबाइन हो रहा है इन्हें हम बोलते हैं रिएक्टेंट्स। क्या बोलते हैं, रिएक्टेंट्स। क्यों बोलते हैं, because they are undergoing the process of reaction, क्योंकि ये रिएक्ट हो रहे हैं, एक दूसरे के साथ मिल रहे हैं। This acid and base is known as reactant. और इसकी वजह से जो थर्ड नया प्रोडक्ट बन रहा है, जो नया थर्ड सब्सटेंस बन रहा है, इसको हम बोलते हैं प्रोडक्ट, ठीक है, प्रोडक्ट बोलते हैं। अब law of conservation of mass में लेवोजियर ने क्या बोला, इसने बोला जो एसिड और बेस का जितना भी मास होगा उतना ही मास साल्ट वाटर का भी होगा। मतलब जितना मास कंबाइंड रिएक्टेंट्स का होगा उतना ही मास प्रोडक्ट का होगा। जैसे कि अगर हम फॉर एग्जांपल अगर हम एज्यूम करेंगे इसका, इन दोनों का कंबाइंड मास 50 ग्राम है, तो इसका भी कंबाइंड मास जो है साल्ट वाटर का कितना होगा, 50 ग्राम होगा। तो मतलब मास जो है वो कहीं नहीं जा रहा, वो सेम टू सेम रह रहा है, ठीक है।
और इसने इसमें क्या बोला, तो इसने क्या बोला, जितना रिएक्टेंट्स का वजन है या मास है, ठीक है, या वैल्यू है, उतना ही प्रोडक्ट्स का होगा। तो इसी ने law of conservation of mass क्या कहता है, मास को हम ना डिस्ट्रॉय कर सकते हैं ना क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है, केमिकल रिएक्शन में। सेम जैसे मास को हम क्या नहीं कर सकते, ना क्रिएट कर सकते हैं ना डिस्ट्रॉय कर सकते हैं जो केमिकल रिएक्शन के दौरान, ठीक है। जैसे कि हमने अभी अभी मैंने आप लोगों को बोला, जब हम केमिकल रिएक्शन करा रहे थे किसका, एसिड और बेस का जब हम रिएक्शन करा रहे थे, सॉरी, अच्छा एसिड और बेस का जब हम रिएक्शन करा रहे थे, ठीक है, व्हेन वी वर, अच्छा उसको जब हम क्या कर रहे थे, एसिड और बेस को रिएक्ट कर रहे थे, जो हमें क्या दे रहा था, साल्ट वाटर दे रहा था। तो इसमें जितना भी एसिड और बेस का कंबाइनेड मास होगा उतना ही साल्ट वाटर का होगा। मतलब इसमें क्या बोला इसने, कंजर्वेशन ऑफ मास में मास कंजर्व रहता है, ठीक है, प्रोटेक्टेड रहता है, जितना होगा उतना रहता है। तो जितना प्रोडक्ट का मास हो, जितना रिएक्टेंट्स का मास होगा उतना ही प्रोडक्ट का मास होगा, ठीक है। इसीलिए हम बोलते हैं मास जो है कंजर्वेशन ऑफ मास में क्या बोलते हैं, ना हम क्रिएट कर सकते हैं ना डिस्ट्रॉय कर सकते हैं केमिकल रिएक्शन के वक्त। सो इसका भी एक एक्सपेरिमेंटल, जब इससे पूछा गया भाई how can you say that, तो इसने एक एक्सपेरिमेंटल प्रूफ दिया था इसका, वो हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। ओके, आई होप आप लोगों को ये समझ आ गया होगा। Thank you and have a nice day.